ये साथ साथ organic टॉनिक यानी organic लिक्विड fertilizer से गुड़हल यानी hibiscus plant में लगातार फूल खिलते रहते हैं। इस fertilizer में जो कैल्शियम है, मिट्टी को यानी सॉइल में ऑक्सीजन को ऐड करते हैं और रूट ग्रोथ में बहुत ही हेल्प करते हैं। इस fertilizer में मैग्नीशियम भी है जो प्लांट को फोटोसिंथेसिस में हेल्प करते हैं। इस fertilizer में सल्फर भी है जो प्लांट का रूट का डेवलप में हेल्प करते हैं और प्लांट को कीड़े से लड़ने के लिए रेजिस्टेंस भी क्रिएट करते हैं। और इसमें जो थोड़ा बहुत मात्रा में फास्फोरस भी है, क्योंकि hibiscus plant में ज़्यादा फास्फोरस fertilizer हमको इस्तेमाल नहीं करना होता है, तो थोड़ा बहुत जो फास्फोरस है प्लांट का फ्रूटिंग फ्लावरिंग में हेल्प करता है। और इस fertilizer में जो भरपूर मात्रा में पोटेशियम है वो प्लांट में लगातार बर्ड्स बनाते जाते हैं, फूल भी खिलाते जाते हैं। कुल मिला के आज जो साथ साथ लिक्विड टॉनिक लिक्विड fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ, hibiscus गुड़हल plant के लिए सबसे बढ़िया fertilizer है। best fertilizer plant का सॉइल में पीएच को मेंटेन करके सॉइल में गुड बैक्टीरिया ऐड करते रहते हैं, जो फूल खिलाने में बहुत ही हेल्पफुल रहता है। आप एक एक करके देख लेते हैं कि कौन सा कौन सा घरेलू homemade fertilizer gudhal hibiscus plant के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। तो पहले मैं बात करूंगी, देखिए ये मस्टर्ड केक लिक्विड fertilizer के बारे में। एक लीटर पानी में एक मुट्ठी मस्टर्ड केक को आप तीन से चार दिन के लिए भिगो के रख दीजिए और नेक्स्ट डे आप उसके साथ दुगुना जितना हिस्सा आप इस fertilizer का लेंगे उसका डबल हिस्सा पानी ऐड करके प्लांट में आपको डालते रहना है। मस्टर्ड केक fertilizer यानी sarso khali fertilizer को पूरे साल ही आपको hibiscus plant में इस्तेमाल करना है। विंटर के टाइम पे जितना पानी आप मस्टर्ड केक fertilizer के साथ मिला के प्लांट में इस्तेमाल कर रहे हो, गर्मी के टाइम पे इस पानी को आपको और भी डबल कर लेना है और बहुत ही पतला एक लिक्विड fertilizer बना के प्लांट में डालते रहना है। बरसात का मौसम है, जिस दिन बारिश होगी उस दिन तो डालना ही नहीं है और जिस दिन तीन चार दिन लगातार बारिश नहीं होगी उसी दिन भी आप मस्टर्ड केक fertilizer को प्लांट में डाल सकते हो। और विंटर में तो बेझिझक मस्टर्ड केक fertilizer को आप इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत ही फायदेमंद है, इसमें काफ़ी तरह न्यूट्रिशन मौजूद है। प्रोटीन, मैंगनीज, सल्फर के साथ साथ इसमें पोटेशियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस के भी अच्छा मात्रा यहाँ पे रहता है। प्लांट के लिए जितना जरूरी होता है उतना ही मात्रा इसमें रहता है। साथ में mustard cake fertilizer eco friendly होता है, घर पे पेस्ट रहे, घर पे छोटे बच्चे रहे, इसके लिए कोई नुकसान नहीं है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट लिक्विड fertilizer का बात करूंगी वो है राइस वाटर। राइस यानी चावल धुलने के बाद जो पानी रह जाता है उस पानी को ही हम प्लांट में यानी hibiscus gudhal plant में इस्तेमाल करेंगे।
देखिए ये जो पानी का कलर देखिए, इसमें कुछ भी मिलावट नहीं है। सिर्फ ये चावल धोने के बाद ही इस तरीके से पानी हमको मिल जाता है, जो हमारा प्लांट में हर तरीके का न्यूट्रिएंट तो ये देता ही है।
साथ ही
साथ इसमें है बेनिफिशियल बैक्टीरिया जो hibiscus plant के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। इसको देखिए, इसको जब प्लांट में हम डालेंगे इसके साथ और कोई पानी मिला के डालने का ज़रूरत नहीं है। और आज का ये जो fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जैसे hibiscus plant का मिट्टी का सूखे देखे आप तुरंत कोई ना कोई fertilizer को इस्तेमाल कर सकते हो। hibiscus और गुड़हल plant में सिर्फ पानी देने के जगह पे इस तरह fertilizer आप कोई ना कोई fertilizer तो हम किचन से मिलता ही मिलता है डेली बेसिस पे, तो इस तरीके से डेली बेसिस लगातार आपको देना पड़ेगा, तभी आपको अच्छा से रिजल्ट मिलता है। क्योंकि ये जो fertilizer ये दिखा रही हूँ ये कोई मैजिक नहीं है, इसमें बहुत ही अच्छा मात्रा में organic तरीके से न्यूट्रिएंट्स मौजूद होता है जो धीरे-धीरे हमारा प्लांट में काम करते हैं और धीरे-धीरे काम करके ही मैजिक दिखाते हैं, बहुत सारा फूल खिलाते रहते हैं। तो एक दिन इस्तेमाल करने से इस फारा fertilizer से कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपको लगातार कंटिन्यू इस्तेमाल करना है। यहाँ पे आपको प्रोसेस दिखाई दिया फ्रेंड्स। देखिए मैंने चावल को थोड़ा सा मसल के धो लिया और कितना सारा न्यूट्रिएंट हमारा प्लांट के लिए मिल गए हैं। पर धुलने के बाद देखिए दोबारा मैं इसमें पानी डालूंगी और अच्छे से वॉश कर लूंगी तो दोबारा इस तरीके से हमको fertilizer मिल जाएगा। नेक्स्ट आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक कॉफी लिक्विड fertilizer. इसमें भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन है, जिसके कारण में प्लांट में ग्रीन ग्रोथ यानी वेजिटेटिव ग्रोथ बहुत ही हरे हरे पत्ता अच्छे से निकलते हैं और प्लांट का ओवरऑल ग्रोथ बहुत ही बढ़िया चलता है। साथ में hibiscus गुड़हल plant का सॉइल को एसिडिक बना देते हैं पीएच को, जो गुड़हल plant को फूल खिलाने में बहुत ही हेल्पफुल रहता है। एसिडिक सॉइल से गुड़हल में फूल खिलता है। और इसको जो नाप है आप ध्यान पे रखिए, थोड़ा बहुत आपको इस्तेमाल करना है। एक लीटर पानी में आधा टीस्पून आपको डालते जाना है। आप कलर देखिए कितना लाइट है। जब आप रेगुलर बेसिस पे यानी लगातार इस्तेमाल करेंगे तो आपको थोड़ा-थोड़ा करके इस्तेमाल करना है। अदर न्यूट्रिएंट के साथ-साथ इसमें है पोटेशियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम। मैं बात कर रही हूँ पोटैटो पील यानी आलू के छिलके से बना हुआ है ये लिक्विड fertilizer के बारे में। देखिए मैंने यहाँ पे आलू का जो छिलके है इसको मैं पानी में भिगो के रख दिया था और किस तरीके से आपको भिगोना है, छिलके को पहले अच्छे से आपको वॉश कर लेना है, उसके बाद ही पानी के अंदर इसको भिगो के रख देना है। यहाँ पे कोई नाप नहीं है कि कितना छिलका आपको लेना है, कितना पानी लेना है। सिंपल पानी में भिगो के रख दीजिए और जब इस्तेमाल करेंगे उसके साथ एक हिस्सा ये fertilizer आपने ले लिया है और एक हिस्सा पानी ऐड करके प्लांट में आपको देते रहना है। आज ये जो साथ साथ fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसका ऐसे कोई कंडीशन नहीं है कि 10 दिन बाद बाद आपको देना है, 15 दिन बाद बाद आपको देना है। मैं जिस तरीके से यूज़ आपको दिखा रही हूँ, एक fertilizer इस्तेमाल करने के बाद जैसे gudhal plant का मिट्टी सूख जाए, आप और कोई fertilizer इसमें डाल सकते हो। नेक्स्ट जो fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसमें नाइट्रोजन है, साथ ही साथ में इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट भी बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। आपको करना क्या है, आपको पानी लेना है, उसमें एक उपले आपको भिगो के रख देना है एक दिन के लिए। उसके बाद देखिए पानी का कलर आपको इस तरीके से हो जाना चाहिए। आपको पानी का कलर दिखा रही हूँ, देखिए इसको भिगोने के बाद इस तरीके से लाइट कलर आपको होना चाहिए। आपका ये जो उपले का पानी गहरा रंग है तो उसमें आप और भी एक्स्ट्रा पानी ऐड कर लीजिए और पानी का कलर जब इस तरीके से हो जाए तभी आपको प्लांट में इस्तेमाल करना है, क्योंकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन है और प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा नाइट्रोजन हमको नहीं देना है, फिर तो प्लांट का जो लीव्स है पीला पड़ जाएगा और उल्टा असर दिखाते रहेगा। तो हमको इतना ही पतला करके डालते रहना है। नेक्स्ट जो लिक्विड fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये हमारा सबका फेवरेट है, हम इस्तेमाल करते ही रहते हैं और प्लांट का ओवरऑल ग्रोथ के लिए, प्लांट में फूल लाने के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। हमको प्लांट में डालते ही जाना है। जो हम organic gardening करते हैं, organic gardening में इसका सबसे पहला इस्तेमाल रहता है। वो क्या है? वो है बनाना पील यानी केले का छिलके का इस्तेमाल। केले का छिलके को भी आपको पानी में भिगो के रखना है और आप एक दिन के लिए भिगो के रख दीजिए। देखिए मैंने एक दिन के लिए भिगो के रख दिया था, तो इतना कलर, इतना जो लाइट कलर है इसको ही हमको इस्तेमाल करना है, यानी गाढ़ा fertilizer हमको प्लांट में इस्तेमाल नहीं करना है। देखिए आपको अच्छे से दिखा रही हूँ, जितना fertilizer मैंने ले लिया है इसके साथ सेम क्वांटिटी में मैं पानी ऐड कर रही हूँ, तभी जाके प्लांट में मैं डालूंगी। तो हर कोई fertilizer आपको पानी के साथ अच्छे से डाइल्यूट करके एकदम पतला बना के ही डालते जाना है। इसी से ही प्लांट में अच्छा ग्रोथ रहता है, प्लांट के लिए बेनिफिट रहता है। ज़्यादा गाढ़ा fertilizer आपको नहीं देना है। organic क्यों ना हो तभी भी आपको ज़्यादा गाढ़ा fertilizer plant में बिल्कुल नहीं देना है फ्रेंड्स। सिर्फ इसी बात को आपको ध्यान पे रखना है। नेक्स्ट fertilizer देखिए, ये एक शेल का जो वाटर है यानी अंडा बॉईल करने के बाद जो पानी हमको मिलता है उस पानी को हमको डालते जाना है एज ए fertilizer. इस पानी में कोई नमक वगैरह नहीं होना चाहिए और इस पानी के साथ और कोई पानी मिलाने का बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपको जो छान लेना है एक शेल का और पानी आपको दे देना है। इस fertilizer में भरपूर मात्रा में कैल्शियम है जो hibiscus plant का तने को मजबूत बनाते हैं। बर्डस्टॉक का प्रॉब्लम बहुत हद तक ठीक हो जाता है और फूल आसानी से झड़ता नहीं है प्लांट से। इसके साथ आज का ये सात लिक्विड fertilizer आपके साथ शेयर कर लिया है। इसके अलावा भी बहुत सारा तरीका का fertilizer यानी liquid fertilizer, instant fertilizer hibiscus gudhal plant में यूज़ होते रहते हैं और कोई वीडियो में आपके साथ वो ज़रूर मैं शेयर करते रहूँगी। Hibiscus यानी गुड़हल का प्लांट ऐसे एक फ्लावरिंग प्लांट है जिसमें फूल खिलाने के लिए बहुत सारा न्यूट्रिएंट मिट्टी पे मौजूद होना चाहिए होता है। तो हमेशा कौन सा कौन सा fertilizer आप देंगे, इस तरह घुमा फिरा के आप hibiscus plant में fertilizer देते रहिए। बिल्कुल organic fertilizer है, कोई नुकसान नहीं है। इसका नाप देने का तरीका थोड़ा कम ज़्यादा हो जाए तो वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ आपको एक चीज़ ध्यान पे रखना है कि मिट्टी सूखने के बाद ही, हल्का सूखने के बाद ही आपको fertilizer का इस्तेमाल करना है। और बारिश का दिन में जिस दिन बारिश हो रही है उस दिन तो बिल्कुल आपको इस्तेमाल नहीं करना है। और ये सारा fertilizer जब आप गर्मी के टाइम इस्तेमाल करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पानी ऐड करके आपको करना है। विंटर में भी इस fertilizer को आप इस्तेमाल कर सकते हो। पूरे साल ही आप ये सारा fertilizer को हमारा डेली बेसिस किचन से निकालते हैं, पूरे साल ही आप इस्तेमाल कर सकते हो। एकदम से जीरो कॉस्ट है, एकदम फ्री का ये fertilizer है। इसके साथ साथ hibiscus gudhal plant में ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए आपको सनलाइट अच्छे से देना है। आपको इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड का भी प्लांट में इस्तेमाल करना है। गर्मी के टाइम प्लांट में दोनों टाइम सुबह और शाम आपको अच्छे से शावरिंग कराना है। मिलीबग तो आपको प्लांट में लगेगा ही नहीं जब आप इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड का इस्तेमाल कर रहे हो। और गुड़हल hibiscus plant से ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए जो मिट्टी एसिडिक होना चाहिए, इसी fertilizer में ही आपके साथ शेयर कर लिया है, तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम हमारा नहीं रहेगा। वीडियो पे कोई कंफ्यूजन है तो आप ज़रूर मेरे को पूछ सकते हो। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे, I hope आज का वीडियो आपका hibiscus gudhal plant में बहुत सारा फूल लेके आएगा। तो वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करा करिए और मेरे साथ जुड़ने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आज का इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं और कोई नए इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening.